हेलो फ्रेंड्स, जय श्री राम। मैं हूं Dr. Uma Shree. मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूं। आज मैं आपको बताने जा रही हूं दालें। दालें किस प्रकार से उपयोगी हो सकती हैं आपके ग्रहों को सही करने में। इसके अलावा प्रत्येक लग्न वाले कौन सी दालों का सेवन करें जिससे कि उनके पर्टिकुलर उस ग्रह को भी मजबूती मिले जो कि उनका लग्नेश है। प्रारंभ करती हूँ मेष लग्न से। मेष लग्न वालों के लिए मसूर की दाल का सेवन करना अति उत्तम रहता है। वृषभ लग्न वालों के लिए सफेद उड़द की धुली हुई दाल को ग्रहण करना बहुत ही उत्तम रहता है। मिथुन लग्न वालों के लिए हरी दाल का सेवन या साबुत मूंग का सेवन करना बहुत ही उपयोगी रहता है। कर्क लग्न वालों को चने की दाल का सेवन करना चाहिए। सिंह लग्न वालों को भी चने की दाल का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा वे मसूर की दाल का सेवन करना भी उनके लिए उपयोगी साबित हो सकता है। कन्या लग्न वालों को साबुत मूंग का सेवन करना चाहिए। तुला लग्न वालों को काली दाल का सेवन करना चाहिए। वृश्चिक लग्न वालों को मसूर की दाल का सेवन करना अति उपयोगी, अति उत्तम रहता है। धनु लग्न वालों को चने की दाल का सेवन करना चाहिए। मकर लग्न वालों को क्या करना चाहिए कि या तो वे सफ़ेद धुली हुई दाल भी ले सकते हैं उड़द की, या फिर साबुत उड़द जो काले वाले होते हैं उनका भी सेवन कर सकते हैं। कुंभ लग्न वालों को वही ग्रहण करना चाहिए जो मकर लग्न वालों के लिए मैंने बताया, और मीन लग्न वाले धनु लग्न वालों को जो मैंने बताया है उसका उसी दाल का सेवन वे कर सकते हैं। इसके अलावा कौन सी दाल का आपको दान करना चाहिए, अब मैं ये भी बता देती हूँ आपको। मेष लग्न वालों को हरी दाल का दान करना उपयोगी रहता है। इसके अलावा वे खिचड़ी का दान भी कर सकते हैं। वृषभ लग्न वालों को मसूर की दाल का दान करना, चने की दाल का दान करना ठीक रहता है। मिथुन लग्न वालों को चने की दाल का दान करना और मसूर की दाल का दान करना ठीक रहता है। कर्क लग्न वालों को उड़द का दान करना चाहिए साबुत। सिंह लग्न वालों को भी साबुत उड़द का दान करना चाहिए। कन्या लग्न वालों को लाल जो दाल होती है मसूर की धुली हुई दाल, उसका दान करना चाहिए। तुला लग्न वालों को भी चने की दाल का दान करना चाहिए, मसूर की दाल का भी वे दान कर सकते हैं। वृश्चिक लग्न वालों को क्या करना चाहिए, उनको हरी दाल का दान करना चाहिए, साबुत मूंग का दान करना चाहिए। धनु लग्न वालों को काली दाल या साबुत उड़द का दान करना चाहिए। मकर लग्न वालों को चने की दाल का दान करना चाहिए। कुंभ लग्न वालों को भी चने की दाल का दान करना चाहिए। और मीन लग्न वालों को क्या करना चाहिए, हरी दाल का दान कर सकते हैं या तो वे, और या फिर वे ऐसा कभी ऐसा भी कर सकते हैं कि जो काली दाल होती है उसको धो लें, उसके छिलके उतार के फिर उसका दान करें। स्वयं अपने हाथों से धोकर छिलके उतारें और छिलके भी गाय को डाल दें, और दाल का भी वो दान कर दें तो इससे उनके ग्रहों की भी शांति होगी। इस प्रकार से दालों का बहुत महत्व है, क्योंकि जो ग्रहों का अधिकार है, ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ राशि रत्नों पर ही है या किसी अन्य यंत्र वगैरह पर ही है। ग्रहों का अधिकार पूरी सृष्टि पर है, तो विभिन्न चीजों पर उनका आधिपत्य है। तो जो आपके लिए शुभ है उनको आप ग्रहण करें, जो आपके लिए अशुभ है उनका आप दान करें। दान करने से ग्रह शांत होते हैं, ग्रह पीड़ा कम करते हैं, उनकी पीड़ा जितनी ज्यादा मिल रही होती है उसमें कुछ कमी आती है और इस प्रकार से आप दालों के द्वारा भी बहुत कुछ लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिएगा, यह बिल्कुल फ्री है। Thank you so much.